नमस्कार दोस्तों एक बार फिर आजिरें एक नई वेकेंश के साथ और इस वीडियो में उस वेकेंशी से समधित संपून डिटेल से बात करेंगे तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखें और इस नोटिफिकेशन की जो पीडियेप है वो आप हमारे टेल के अंदर जारी हुआ है इसका जो इंगलिस वाला है वह आपको दिखाते हैं यह देख सकते हैं इसका इंगलिस वाला नोटिफिकेशन जिसमें सूरत मुंसिपल कोर्परेशन के दोरी विकेंशी निकली है जिसमें पोस्टे रहने वाले में वारडबोय की मेडिकल ओपीसर क अब देखते हैं कितनी पोस्टे रहने वाले हैं और क्या प्रोसिस रहेगी ऐगी कि अब है्गरे बात करे इसके लिए सब्लीस्पेसलिस्ट के एमडी यह डीन वी जो डिगरी होती है की होग चाहिए तीन पोस्टे हैं इसके बाद सीनिर रेजिटेंट की पोस्टे इसके MBBS ये MD degree होने चाहिए टोटल 26 पोस्टे रहने वाली हैं। उसके बाद medical officer के लिए MBBS डिगरी चाहिए 116 पोस्टे हैं। उसके बाद nurse ये staff nurse की पोस्टे हैं इसके लिए जीनम ये BC nurse ही होनी चाहिए इसके लिए 201 card में ये 291 पोस्टे रहने वाली हैं। उसके बाद ward boy इसके लिए 10 पास होने चाहिए टोटल 40 पोस्टे हैं। उसके बाद आया इसके लिए 80 पास होने चाहिए इसके लिए 77 पोस्टे रहने वाली हैं। age limit की बात की जाए तो अप्लिकेश जो अप्लिकेंट हैं जो अभीरती हैं उनकी age 35 साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। अपने age limit में जो छूट है वो government और गुजरात के नुचरा आपको मिल जाएगी। application fees की अगर बात की जाए तो application fees आपको किसी भी परकार की जम्म नहीं करवाने पड़ेगी। selection process की बात की जाए तो यह इंट्रिव के अधार पर आपका selection होगा यानि वोकन इंट्रिव के अधार पर यह विकेंटी होने वाली है। अगर pay scale की बात की जाए तो 15,000 से लेकर 55,000 रुपे तक आपको परमत पेमिट मिलने वाली है। यानि 15,000 से 55,000 की बीच में पोस्टों के आधार पर आपको पेमिट मिलेगी। MBBS वालों को अलग स्टाप नर्स वालों को अलग इस परकार से पेमिट मिलने वाली है। अप्लिकेशन प्रोसेस की बात की जाए तो सबसे पहले आपको हमारे टेलिग्राम चनल या वार्टसप ग्रूप पे एक लिंक मिल जाएगी। उस लिंक पर क्लिक करते हैं आप इसके ओपिशल साइट पर पहुंच जाएगी। ओपिशल साइट पर पहुंचने के बाद वहाँ पर आपको मेडिकल ओपिसर के लिए अप्लाई कर रहे हैं या नर्स के लिए वार्डबोई नोटिफिकेशन उनमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो अप्लिकेशन फोर्म आएगा उसको डाउनलोड कर लिजे और उसका एक प्रिंट ले लिजी। और प्रिंट लेने के बाद उसको पूरुप से फिलेप कर लिजे। और जो डेट देर के उस दिन और उस स्थान पर इंट्रीव में आप समली हो जाएगी वहाँ पर आपका इंट्रीव होगा और इसका जो नोटिफिकेशन वह डाउनलोड कर सकते हैं ओपिशल साइट के आपको लिंक मिल जाएगी इसका जो इंट्रीव का वेन्यू रहने वाले यह स्थान रहने वाले वो रहेगा सूरत मुन्सिपल कॉर्परेशन गुजरात के अंदर और इसकी इंपोर्टेट डेट की बात की जाए तो जो इंट्रीव होगा इसका वो होगा बीस जुलाई दोजार बीस को जो सूरत गुजरात देख सकते हैं गुजरात के अंदर सूर नर्स की बात की जाए तो काफी बड़िया पोस्टे हैं तो जुरूर अपलाई कर सकते हूं तो दोस्तों इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे वीडियो में दिगे जानकरी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जादा से जादा शे से भारत।